पत्नी 15 साल से ज्यादा की तो रेप का आरोप नहीं बनता। सुप्रीम कोर्ट। नई दिल्ली सुप्रीम कोर्ट ने मैरिटल रेप के एक आरोपी को ये कहते हुए बरी कर दिया कि अपवाद की वजह से पति पर रेप का केस नहीं बनता है। दरअसल हाई कोर्ट ने सजा सुनाते हुए आरोपी को अपनी नाबालिग पत्नी के साथ रेप का दोषी करार दिया था। इस मामले में पत्नी नाबालिग थी और उसके यहाँ एक बच्चा भी है। सुप्रीम कोर्ट ने रेप के मामले में एक अपवाद को आधार मानते हुए अपने फैसले में आरोपी को बरी किया है। आरोपी पति ने सुप्रीम कोर्ट में कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी थी। कर्नाटक हाई कोर्ट ने पत्नी की शिकायत के आधार पर इस केस की सुनवाई की थी। FTR में आरोपी के खिलाफ नाबालिग पत्नी के साथ संबंध बनाने की वजह से पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया था। हालांकि हाई कोर्ट ने सुनवाई करते हुए कहा था कि पॉक्सो एक्ट 2012 के बाद आया है, इसलिए इससे पहले के मामले में इसे लागू नहीं किया जा सकता है। इसी वजह से हाई कोर्ट ने इस मामले को मैरिटल रेप के अंतर्गत रखा और आरोपी को दोषी करार दे दिया। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बी आर गवई की बेंच ने इस मामले में फैसला सुनाया। अदालत ने फैसले में कहा कि पत्नी की उम्र अगर 15 साल से अधिक है तो पति के खिलाफ रेप का आरोप नहीं बनता है।